एवरीवन, सभी प्यारे बच्चों का अगेन वेलकम करता हूँ। देखिए आज की क्लास है स्पेशल, एक ह्यूमरस टोन में आर्टिकल है, इसको कवर करेंगे। ह्यूमरस टोन मतलब हंसी मजाक वाली टोन, तंज या तानों वाली टोन। इस आर्टिकल का डिस्कशन पॉइंट ये है कि आपके कई ऐसे रिश्तेदार हैं, रिलेटिव्स हैं, जो कि आपको टोकने का मौका ढूंढते रहते हैं और जानबूझ करके वो आपको टोकते हैं ताकि वो आपको हम्बल कर सकें, शर्मसार कर सकें। और यही काम बहुत प्रोबेबिलिटी है कि आप भी करेंगे आज से 20 से 25 साल बाद, जब आप बड़े हो जाएंगे और छोटे रिश्तेदारों को पकड़ पकड़ के परेशान करेंगे। शुरू करते हैं आर्टिकल को अपने क्विज के साथ में। ह्यूमरस टोन आर्टिकल पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि आपने शायद पहले पढ़े नहीं है, तो जितना हो सके आप बेनिफिट लेंगे इस क्लास का, मन से आप चीज़ों को सीखेंगे और जो भी सीखें इस क्विज पे आपको क्लास के लास्ट में अटैम्प्ट करना है। 11 में से 11 नंबर मिले, ये आपका ऑब्जेक्टिव है। चलिए पूरे जोश के साथ में लेक्चर को शुरू करते हैं। कह रहा है जी gravity, levity and the theory of relativity. देखिए ग्रेविटी का मतलब होता है गुरुत्वाकर्षण, और थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आपने पता होगा, आइंस्टीन की थ्योरी है, टाइम और स्पेस की थ्योरी, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। देखने में आपको लगेगा एक साइंटिफिक थीम का आर्टिकल है, ग्रेविटी की बात कर रहा है, रिलेटिविटी की बात कर रहा है, लेकिन अब इनके मीनिंग देखो। ग्रेविटी जो वर्ड है इसका मतलब गुरुत्वाकर्षण तो होता ही है, इसका एक और मीनिंग है किसी चीज़ की सीरियसनेस, कौन सी चीज़ में कितना वजन है, कितनी इंपॉर्टेंस है, वो उसकी ग्रेविटी होती है। Levity का मतलब होता है मजाक, हल्का फुल्का मजाक आप किसी से करते हैं ना, बस कोई रिमार्क कर दिया, किसी के मजे लिए, चुटकी है ना, वो चुटकी जो बोलते हैं उसको इंग्लिश में बोलते हैं Levity. और थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में रिलेटिविटी वर्ड बनाया है इन्होंने रिलेटिव से, यानी आपके रिश्तेदारों से। कह रहा है जी रिश्तेदारों से जब भी कुछ ऐसी बात होती है, वो बात वैसे तो हल्की फुल्की होगी, Levity वाली होगी, लाइटनेस और ह्यूमर वाली होगी, लेकिन आपका रिश्तेदार बड़ा ग्रेविटी के अंदर करता है, बड़ा सीरियस होकर के आपको बेइज्जत करने की कोशिश करता है, ठीक है। और ये करता कौन है? थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी रिश्तेदारों के ऊपर बनी हुई थ्योरी है। तो इस तरीके से ह्यूमरस टोन में इसने अपना टाइटल लिखा है। देख के लगे कि कोई साइंस आर्टिकल है, लेकिन ये साइंस से रिलेटेड नहीं है। चलिए टाइटल पैराग्राफ देखते हैं। कह रहा है जी Euripides the Greek playwright got it right centuries ago, one loyal friend he said is worth 10,000 relatives. कह रहा है जो यूरोपिडिस नाम का एक फिलोसफर था और ग्रीक प्ले राइट था। प्ले राइट मतलब जो प्ले को राइट करे। अब देखो, अब राइट करने की spelling R I G S T होती है, या डब्ल्यू आर आई टी होती है ना, दोनों को मिक्स कर दिया इसने। राइट करना तो यही होता है ना, लिखना, लेकिन ये प्ले राइट की स्पेलिंग देख लो कैसे बनी हुई है, W R I G H T. ऐसा आदमी जो प्ले या ड्रामा या किसी कहानी को लिखे, स्क्रिप्ट राइटर हो। कह रहा है यूरोपिडिस नाम का जो फिलोसफर था, जो एक स्क्रिप्ट राइटर भी था ग्रीस से, एंशिएंट ग्रीस से, उसने इस चीज़ को सही तरीके से पकड़ लिया, गॉट इट राइट। उसने इस बात को अच्छे से समझ लिया। गेट समथिंग राइट मतलब किसी चीज़ को समझ लेना अच्छे से। और कब समझा? सेंचुरीज अगो, कई शताब्दियों पहले। और क्या बात थी वो? एक आपका जो लॉयल फ्रेंड है, यूरोपिडिस ने ऐसा कहा कि वो वर्थ है, वो लायक है दस हज़ार रिलेटिव्स के। तो दस हज़ार रिलेटिव्स किसी काम के नहीं है आपके, अगर एक दोस्त आपके पास जो लॉयल है वो उन पर भारी रहेगा। ये यूरोपिडिस ने कई सौ साल पहले ही हमको समझा दिया था। चलिए, यूरोपिडिस की वो है गॉट, गेट समथिंग राइट मैंने आपको समझा दिया, किसी चीज़ को गेट करना सही तरीके से, अंडरस्टैंड करना अच्छे से। अगर आप ये सब चीज़ें समझ जाओ जो इस आर्टिकल में मैं आपको बता रहा हूँ, ग्रामर, वोकैब, तो यू गॉट इट राइट, आपने इस बात को, इस आर्टिकल की लर्निंग को अच्छे से पकड़ लिया। फ्रेंड की वर्ब है इज, ही आया यूरोपिडिस के लिए, इस आदमी के लिए, ही की वर्ब है सेट। चलिए आगे बढ़ते हैं, जल्दी से इस आर्टिकल की वोकैब पर नजर डालेंगे। सारे वर्ड्स एक साथ देख लो मोटे मोटे, ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सको। अगर आप एक एस्पायरेंट हैं, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और चाहते हैं अपनी इंग्लिश को एक स्टेप आगे ले जाएं स्ट्रक्चर्ड वे में तैयारी करने के लिए, आप ऐप को जरूर डाउनलोड करें। Y T your English tutor app आपकी अपनी ऐप है, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक रखा गया है। एप्लीकेशन पे आपको मिलेंगे प्रीमियम कोर्सेज, नाम के प्रीमियम कोर्सेज हैं, फीस बहुत कम होती है, अफोर्डेबल होती है। राइटिंग के कोर्स में आप लिखना सीख सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, एसे हो, प्रेसी हो, आंसर राइटिंग हो। इस कोर्स का फ़ायदा लेने के लिए इस कूपन को लगाएं ताकि फोर डबल नाइन में अफोर्डेबल कोर्स आपको मिल सके। पचास से साठ घंटे में आप इंग्लिश राइटिंग इस कोर्स के बदौलत सीख पाएंगे। इसी तरीके से आपको यूपीएससी का कोर्स मिलेगा, पूरा माइग्रेशन करवाया जाता है आपको हिंदी मीडियम से इंग्लिश मीडियम में, सारे एस्पेक्ट्स यूपीएससी के कवर्ड हैं। तेरह सौ पचास का एक कोर्स है कूपन के साथ। इसमें C SAT, answer writing, descriptive, vocab, grammar, हर पोर्शन कवर्ड है इन द कोर्स. इसी तरीके से ऐप पे आपको बैंकिंग और एसएससी के भी कोर्स मिलेंगे, जिसमें बैंकिंग एसएससी के सभी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व करना, हैंडल करना आपको सिखाया जाता है। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में है, कोई भी क्वेरी हो ये नंबर पे आप व्हाट्सएप से टीम से जुड़ सकते हैं और अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। ऑलराइट, वोकैब शीट अपनी आज की ह्यूमरस टोन का आर्टिकल है। थोड़ा जूम इन कर देता हूँ, शुरू करते हैं फ्रिवलस से। फ्रिवलस क्या होता है? ऐसी चीज़ जो सीरियस इन नेचर ना हो, जैसे किसी पे किया गया कोई रिमार्क, हंसी मजाक वाला, वही चुटकी वाला, है ना। ये वर्ड बना है फ्रिवल्टी से। फ्रिवल्टी यानी चुटकी, और फ्रिवलस मतलब चुटकी भरा। फ्रिवल्टी मतलब हंसी और फ्रिवलस मतलब हंसी भरा, लाइट हार्टेड।
कह रहा है जी her frivolous nature prevented her promotion to higher management. उसका जो हल्का फुल्का नेचर था, नॉन सीरियस नेचर था, फ्रिवलस नेचर था, वो प्रिवेंट करता था उसको हायर मैनेजमेंट में प्रमोशन के लिए। मैनेजमेंट में अगर हायर जाना है तो आपको सीरियस होना होगा, आपकी बातों में दम होना चाहिए। अगर फ्रिवलस नेचर की बातें करते हो तो फिर आपकी बात तो कोई हल्के में ही लेगा, आप कभी भी मैनेजर नहीं बन पाएंगे। ट्रिवियल भी बोलते हैं फ्रिवलस को, सुपरफिशियल भी बोलते हैं, सेंसलेस और पैटी भी बोलते हैं। इसकी नाउन फॉर्म जो मैंने आपको बताई फ्रिवल्टी, इसको Levity नाम के वर्ड से भी बताया जाता है, हल्की फुल्की बात, फ्रिवल्टी और Levity. तो वो Levity वर्ड जो आपने देखा था इस वर्ड से जुड़ा हुआ है। चलिए नया वर्ड आपके लिए आज ये। अगला वर्ड है स्टैगर्ड। देखिए स्टैगर एक वर्ब है, उससे एडजेक्टिव बनाया हुआ है वर्ब की थर्ड फॉर्म स्टैगर्ड। और इस वर्ब के दो मीनिंग्स हैं, स्टैगर वर्ब के दो मीनिंग्स हैं। पहला मीनिंग होता है लड़खड़ाना और दूसरा मीनिंग होता है किसी चीज़ को सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज करना। जैसे किसी की शादी में कुर्सियां लगी हुई हैं किसी फंक्शन के अंदर, ऐसे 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 ऐसे, तो ये सब स्टैगर्ड मैनर में लगी हुई हैं, इन कुर्सियों को स्टैगर किया गया है। और अगर आपने कुछ खा पी लिया उल्टा सीधा और पाँव आपके ठीक से चल नहीं पा रहे हैं तो भी आप स्टैगर कर रहे हैं, लर्ज कर रहे हैं, लड़खड़ा रहे हैं। अंग्रेजी में ये एक वर्ड दो मीनिंग्स रखता है। अब ये दोनों मीनिंग्स कैसे कनेक्ट होंगे किसी दिन और किसी क्लास में बताऊंगा, क्योंकि टाइम लगेगा ना, पाँच मिनट का कुछ स्टोरी है, वहीं से बनाया गया अंग्रेजों ने इसको वर्ड को दोनों को मतलब मीनिंग्स को निकाला है। She was staggered at the sight of the dog. वो स्टैगर्ड हो गई या लड़खड़ाने लगी कुत्ते को देखते ही, at the sight of dog, at the sight of something यानी किसी चीज़ को देखते ही। तो कुत्ते को देखते ही इतना डर गई कि वो लड़खड़ाने लगी, है ना। और दूसरा मीनिंग है the coach staggered the players in the field. Coach ने सिस्टमेटिक तौर पे स्टैगर कर दिया, अरेंज कर दिया प्लेयर्स को इन द फील्ड में। अब ये जो लड़खड़ाने वाला मीनिंग है, लड़खड़ाते आप तब हैं जब आप बहुत सरप्राइज होते हैं या बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं। वो वाले मीनिंग के लिए एक वर्ड होता है बिविल्डर्ड, कन्फाउंडेड, एकदम भौचक्का खा जाना, है ना, किसी चीज़ पे एकदम हैरान हो जाना। तो ये बिविल्डर्ड नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। आप भी सोच रहे होंगे सर यहाँ से शुरू किया था और कहाँ तक ले गए। एक ही वर्ड है ये, बिविल्डर और स्टैगर एक ही बात है, अगर किसी को हैरान करना हो और इतना हैरान करना हो कि वो आदमी लड़खड़ाने लगे। चलिए अगला वर्ड है अपने पास, कहाँ गया, हम्म, एम्बेलिश। देखिए ये वर्ड बना है जानवरों से। जानवर अगर आपने देखा हो किसी खेत वेत में, कोई है ना, कोई देसी गाय हो, उसके गले में घंटियां वंटियां बांध देते हैं, यानी उसको डेकोरेट करते हैं। कोई घोड़ा हो, कोई बड़ा रेस वाला घोड़ा हो, है ना, तो उसको डेकोरेट करते हैं, गले में घंटियां लगा देंगे, बेल्ट लगा देंगे उसके, उसके सर पे कुछ रख देंगे, उसकी कमर पे कुछ रख देंगे। ये घंटियां बांधना और किसी जानवर को सजाना, वहीं से वर्ड निकाला गया है एम्बेलिश। लेकिन अब इसका मतलब है किसी भी चीज़ को डेकोरेट करना हो, आप चाहे अपना घर डेकोरेट कर रहे हो तब भी आप एम्बेलिश करेंगे घर को, चाहे आप अपनी बात को डेकोरेट करके बता रहे हो, अपनी बात को थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड डिफाइन करके बता रहे हो, तो आपकी बात को आप एम्बेलिश करेंगे।
People tend to embellish their success stories. लोग कोशिश करते हैं, टेंड करते हैं, उनकी आदत होती है कि वो बढ़ा चढ़ा के या डेकोरेट करके बताएं अपनी सक्सेस स्टोरीज को, कामयाबी की कहानी को। और क्यों? टू इम्प्रेस अदर्स, ताकि लोगों को, अदर्स को इम्प्रेस कर पाएँ। और कैसे? विद देयर अचीवमेंट्स, अपनी अचीवमेंट्स के सहारे। तो ये वर्ड जो है embellish, you will see in the article today, किसी चीज़ को डेकोरेट करना। अगला वर्ड है नरिश। नरिश का मतलब आपको पता होगा, नर्चर करना, पालना पोसना, किसी चीज़ को पोषण देना। बालों में तेल लगाते हैं ताकि आप बालों को नरिश कर सकें। अच्छा खाना खाते हैं आप, प्रोटीन वाला, विटामिन वाला, ताकि आप अपनी बॉडी को नरिश कर सकें। Trade is a very useful tool to nourish the ties between two countries. व्यापार एक बहुत अच्छा जरिया है नर्चर करने का, नरिश करने का, पोषण देने का रिश्तों को दो कंट्रीज़ के बीच। जब व्यापार अच्छा हो जाता है तो कंट्रीज़ कभी भी झगड़ा नहीं करती हैं एक दूसरे से, क्योंकि नुकसान होता है पैसे का। फीड करना, चेरिश करना, कल्टीवेट करना, एनकरेज करना, फोस्टर करना, सभी इसके सिनोनिम है। आज चेरिश नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। चेरिश को हिंदी में बोलते हैं संजो के रखना, किसी चीज़ को इतना वैल्यू करना कि उसको संजो के रखना, पालने पोसने जैसा ही है ना, पोषण देने जैसा ही है। चेरिश नाम का वर्ड ऐसा मीनिंग रखता है। चलिए लास्ट वर्ड अपने पास ड्वेल। ड्वेल के भी दो मीनिंग्स है। पहला मीनिंग है कहीं पे रहना, you dwell in that colony, I dwell in that city. और दूसरा मीनिंग है किसी चीज़ पे गहरे से सोच विचार करना, सोचते रहना। जब ये पहले ये वाला मीनिंग आएगा सोचने वाला, तो ड्वेल के बाद में लग जाता है ऑन। ठीक है, when you dwell on something, आप उस चीज़ पे घंटों घंटों सोच रहे हैं, आप बड़ा गंभीर होकर के कंटेम्पलेट या डेलिबरेट कर रहे हैं। Stop dwelling and take action. Dwell करना बंद करें और काम को शुरू करें। अगर यहाँ पे जिस चीज़ पे ड्वेल किया जा रहा है वो चीज़ भी लिखी होती तो ऑन लगाया जाता। Stop dwelling on your mistakes and take action. अपनी मिस्टेक्स के बारे में सोचना बंद करें और कुछ काम करें, है ना। तो ड्वेल के बाद में ऑन लग जाता है जब जिस चीज़ के ऊपर आप सोच रहे होते हैं वो लिखी जाए। और दूसरा, discrimination against women dwellers in the dwells in our mindset, in in the mindset of our parents. Discrimination जो है, भेदभाव जो है औरतों के खिलाफ, वो ड्वेल कहता, करता है, रहता है हमारे पेरेंट्स के माइंडसेट में। जो आज से पचास साल पहले पैदा हुए थे, नेचुरली वो लोग उस तरीके के मूल्य रखते हैं, वैल्यूज रखते हैं जिसमें औरतों के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन आपको दिखेगा, है ना। आदमी अगर डिवोर्स हो जाए तो कोई बात नहीं, औरत अगर डिवोर्स्ड है तो समझ पा रहे हो ना, तो ये पुराना माइंडसेट है, आजकल के माइंडसेट से डिफरेंट है। तो ये ड्वेल करता है डिस्क्रिमिनेशन हमारे पेरेंट्स के या हमारी पुरानी जनरेशन के दिमाग में। पॉपुलेट करना, इनहेबिट करना रहने के सिनोनिम है। You will see the word dwell in the article today. और सोचने वाला मीनिंग, पहला वाला मीनिंग आर्टिकल में आएगा। चलिए, पांचों ही वर्ड्स बड़े अच्छे लेवल के हैं, आज की वोकैब में काफ़ी दम लगा होगा आपका सीखने में। अब आ जाओ आर्टिकल पे, जहाँ ये वर्ड्स आए वहाँ पे आपका रिवीजन होगा।
एक समरी देते हैं आपको आर्टिकल की। समरी ये है कि आपने कभी कभी फील किया होगा कोई रिश्तेदार आपको बड़ा परेशान कर रहा है, आपकी चुटकियां ले रहा है, आप हो चुके हैं तीस साल के, लेकिन आपको एम्बेरस करने के लिए वो बातें बता रहा है जो आपने ग्यारह साल की उम्र में की थी, और सबके बीच में बता रहा है हंसी लेकर के। ये रिश्तेदार जो है ऐसा भोलेपन में नहीं करते हैं, ये जानबूझ के करते हैं, और ख़ास करके ये उनके साथ किया जाता है जिनकी सक्सेस इन रिश्तेदारों को हजम नहीं होती। आपने कुछ ज़िंदगी में अच्छा कर भी लिया हो, लेकिन आपका रिश्तेदार कोशिश करेगा कि वो आपके पास्ट का, आपके बचपन की गलतियों का फ़ायदा उठा करके आपको हम्बल करे, एम्बेरस करे। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि यही है थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, और अच्छे दोस्त ऐसे दस दस हज़ार रिश्तेदारों से अच्छे होते हैं, इतिहास गवाह है इस चीज़ का। टोन आज की ह्यूमरस है, थोड़े आपको लाइफ लेसन्स भी देगा। ये जो रिश्तेदार आपके कर रहे हैं ना, यही आपके परिवार के मूल्य भी हो सकते हैं। हो सकता है आज से तीस साल बाद आप भी ये कर रहे हो, क्योंकि रिश्तेदार आपके जैसे ही हैं, ऑलमोस्ट वैसा ही आपका भी फैमिली ट्री बनने वाला है, आप भी उसी तरीके के एनवायरनमेंट से निकलने वाले हैं। तो ये भी एक हार्ड ट्रूथ है, गंदी सच्चाई है कि आप भी यही काम कुछ सालों बाद शायद कर रहे हो। चलिए शुरू करते हैं। कह रहा relatives, particularly those who reconnect after decades, are often best avoided. कह रहा रिश्तेदार, खास करके वो वाले जो आपको फिर मिलते हैं, रिकनेक्ट करते हैं कई डेकेड्स के बाद, दशकों के बाद। कह रहा है ऐसे रिश्तेदार जो है ना, अक्सर ऑफ्टन बेस्ट अवॉइडेड होते हैं, इनसे दूर रहना ही अच्छा होता है। बेस्ट अवॉइडेड मतलब ये बेस्ट होगा कि आप इनको अवॉइड करें, ये फ्रेज बना हुआ है, बेस्ट अवॉइडेड यानी अच्छा होगा इनसे आप दूर रहें। तो ऐसे रिश्तेदार जो आपको बीस साल बाद, दस साल बाद, बारह साल बाद मिले, आपके लिए ये अच्छा है कि आप उससे ज़्यादा वास्ता ना रखें। रिलेटिव्स की वर्ब है best avoided, are best avoided. यहाँ पे एक्चुअल में एडजेक्टिव भी हो सकता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव भी इसको बना सकते हैं। हु की वर्ब है रिकनेक्ट। कह रहे these individuals shocked by the passage of time are bewildered by your growth. कह रहे ये जो इंडिविजुअल्स हैं बीस साल बाद जो मिल रहे हैं आपको, ये शॉक्ड होते हैं पैसेज ऑफ टाइम से, वक्त के गुजर जाने से। पैसेज यानी रास्ता, किसी चीज़ के गुजरने का, टाइम यानी समय। तो ये एक बहुत ज़्यादा शौक में रहते हैं कि इतना वक्त निकल गया, पहले तो ये पाँच फुट दो इंच का था, अब छः फुट चार इंच का हो गया। तो इस तरह से शॉक्ड होते हैं और ये फिर बिविल्डर्ड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा भुचक्के हो जाते हैं आपकी ग्रोथ से, आपके विकास से। योर एडेड हेयर, आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा हेयर आ जाने से, and perhaps even your moustache, और शायद आपकी मूछ से भी। हंसी मजाक वाला आर्टिकल है, तो ये रिश्तेदार आपकी मूछ देख करके वो हो जाते हैं कि पहले जब आया था तब तो इसके सर पे भी बाल थोड़े थे, अब ये पूरा बड़ा हो गया, तगड़ा हो गया, मूछ भी आ गई इसकी, है ना। तो इस तरीके से वो थोड़े से शॉक्ड होते हैं। इंडिविजुअल्स की वर्ब है आर, इंडिविजुअल्स मतलब पीपल यानी लोग, बिविल्डर्ड होना यानी किसी चीज़ पे भौचक्का होना, हैरान होना, लड़खड़ा जाना। शॉक्ड यहाँ पे एडजेक्टिव है, इंडिविजुअल्स के लिए आया है, इंडिविजुअल्स जो कि शॉक्ड हैं। मुस्टैश यानी आपकी मूछ, दाढ़ी को बोलते हैं बेयर्ड, ठीक है, B E A R D beard, moustache यानी मूछ। स्पेलिंग देख लेना मुस्टैश की, M O U S T A C H E, लिख करके देखो, बोल करके देखो, ऐसे स्पेलिंग आप नहीं लिख पाओगे अगर आपको नहीं पता।
कह रहा है they resent you for maturing, वो रिजेंट करते हैं, गुस्सा करते हैं आप पे, अंदर ही अंदर डिसलाइक करते हैं आपको, आपके मैच्योर होने के लिए, बड़े होने के लिए। As if you must apologise for becoming an adult with your own family. और वो ऐसे रिजेंट करते हैं आपसे, गुस्सा उनके मन में इस तरह का होता है जैसे कि एज इफ, एज इफ मतलब जैसे कि आपको ही अपोलोजाइज करना हो, आप ही को माफ़ी मांगनी हो, अपोलोजाइज करना माफ़ी मांगना, एक एडल्ट बनने के लिए, एक ग्रोन अप मैन या वुमन बनने के लिए, विद योर ओन फैमिली, जिसकी खुद की फैमिली है, जिसके खुद के बच्चे हैं, स्पाउस है, हस्बैंड है, वाइफ है। तो इस तरीके से उनके मन में आपके लिए डिसलाइक होता है, जैसे आपने कोई माफ़ी नहीं मांगी उनसे कि चाचा जी आपसे मैं बीस साल से मिला नहीं, मुझसे हो गई गलती, मैं बड़ा हो गया, मेरी भी शादी हो गई है, मेरे भी बच्चे हो गए हैं ना, मुझे माफ़ करना। चलिए, दे की वो रिजेंट, रिजेंट करना, किसी पे गुस्सा रखना, ग्रज रखना, किसी से डिसलाइक करना, मन ही मन जो है कड़वाहट रखना। यू की वो है मस्ट अपोलोजाइज, अपोलोजाइज का मतलब होता है माफ़ी मांगना, ठीक है। अपोलोजाइज वर्ड को पार्डन वर्ड से कंफ्यूज मत करना। अपोलोजाइज यानी माफ़ी मांगना और पार्डन यानी कि, पार्डन यानी कि माफ़ी देना, समझ गए ना। आपने माफ़ी मांगी है तो आप अपोलोजाइज कर रहे हैं, और सामने वाले ने जब आपको माफ़ कर दिया है, माफ़ करने को बोलते हैं पार्डन करना। दोनों वर्ड्स लोग कंफ्यूज करते हैं, दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है मरना और मारना। आप मारे गए तो यू डाइड, और क्योंकि आप मारे गए somebody killed you, somebody kill यानी मार देना। ऐसे इस दोनों वर्ड्स को कनेक्ट करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अ, हम्म, कह रहा है I often ponder how figures like Nelson Mandela and Gandhi reacted. कह रहा है मैं अक्सर पॉन्डर करता हूँ, सोचता हूँ, डेलिबरेट करता हूँ, रुमिनेट करता हूँ, ड्वेल करता हूँ। याद है ना, किसी चीज़ के बारे में गहराई से सोचना। मैं अक्सर गहराई से सोचता हूँ कि कैसे ये जो फिगर्स हैं, हस्तियाँ हैं, फिगर्स यानी हस्तियाँ, जैसे कि मंडेला और गांधी थे, बड़ी बड़ी हस्तियाँ, कैसे वो रिएक्ट करती थी और कब, when reminded of childhood blunders, जब उनको रिमाइंड करवाया जाता था, याद दिलाया जाता था उनकी बचपन की ब्लंडर्स को, चाइल्डहुड की गलतियों को। तो अगर गांधी को कोई उनका पड़ोसी बताए, जब गांधी साठ साल के थे और पड़ोसी पचानवे साल का था, कि आपने तो ये किया था बचपन में, आप तो ऐसे करते थे, तो कैसे गांधी जी रिएक्ट करते होंगे, कैसे नेल्सन मंडेला इस चीज़ को लेते होंगे, हमारा ऑथर इस चीज़ के बारे में सोचता है। आई आया ऑथर के लिए, वर्ब है पॉन्डर, फिगर्स यानी हस्तियाँ, वर्ब है इसकी रिएक्टेड, रिमाइंडेड ऑफ समथिंग, किसी चीज़ की याद आपको दिलाया जाना। कह रहा है there is always an ancient aunt और family friend who clings to your youthful missteps more than your significant achievements. हमेशा से एक पुरानी एंट होगी आपकी, एंट यानी आंटी, और एंशंट यानी हंसी मजाक में बोला जा रहा है, एंशंट का मतलब तो होता है एकदम पुराने ज़माने का, तो एंशंट एंट मतलब समझ लो कोई साठ साल की आंटी, आंटी होंगी, कोई अस्सी साल की है ना, सत्तर साल की दादी माँ। तो हमेशा आपकी कोई एक एंशंट एंट होंगी, बूढ़ी आंटी होंगी, या एक फैमिली फ्रेंड होगा जो क्लिंग टू कर देगा, जकड़ लेगा आपके यूथफुल मिसस्टेप्स को, आपकी जवानी की या बचपन की गलतियों को। मिसस्टेप यानी गलतियां, और किससे ज़्यादा जकड़ेगा, ज़्यादा आपकी बड़ी अचीवमेंट्स के, बड़े बड़ी उपलब्धियों के।
आपने एमबीबीएस कर लिया, डॉक्टर बन गए, एग्जाम निकाल लिया, कहीं जॉब लग गई, बड़ा बिजनेस शुरू कर लिया, कहीं आप एंटरप्रेन्योर बन गए, ये अचीवमेंट्स उसके लिए माने मायने नहीं रखेंगी। उसके लिए वो चीज़ें मायने रखेंगी जो आप बचपन में करते आए हैं और आपसे उन्हीं बातों पे वो बार बार आपका मजा लेगी। एंड और फैमिली फ्रेंड जो है इसकी वर्ब है इस, और लगा हुआ है दोनों के बीच में, तो दोनों वर्ब जो है नाउन सिंगुलर होने की वजह से वर्ब को सिंगुलर ही रखना पड़ेगा। हु आया इनके लिए, वर्ब इनकी क्लिंग्स। अब देखो फिर और लगा हुआ है तो सिंगुलर मान के ही हु की वर्ब को भी हमें सिंगुलर रखना है। क्लिंग टू करना या क्लिंग ऑन टू करना, क्लिंग टू करना या क्लिंग ऑन टू करना, किसी चीज़ को जकड़ लेना। जैसे छोटा बच्चा माँ को जकड़ लेता है ना डर के मारे, अंग्रेजी में उसी को बोलते हैं क्लिंग टू करना या क्लिंग ऑन टू करना। ऑन यहाँ पे ऑप्शनल है, लगा सकें तो लगाएं, नहीं लगाएं तो छोड़ दें। होल्ड ऑन टू बोलते हैं इसको, जकड़ लेने को किसी भी चीज़ को। मिस स्टेप यानी किसी चीज़ में आपकी गलती, ऐसा स्टेप जो आपने गलत तरीके से लिया, कोई ब्लंडर किया। अब देखो वो गलतियां कैसे याद दिलाएंगे। Remember when we went on a picnic and you threw up all over the dog. क्या तुम्हें याद है जब हम पिकनिक पे गए थे आज से तीस साल पहले और आपने थ्रू अप कर दिया, वॉमिट कर दिया हमारे कुत्ते के ऊपर। थ्रो अप करना यानी वॉमिट करना, समझते हैं ना, उल्टी आना। वी की वर्ब है वेंट, यू की वर्ब है थ्रू अप। अब देखो ये बना तो क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, इंटरोगेटिव है, लेकिन इसको आपने एक आदमी की स्टेटमेंट जैसी है वैसी की वैसी लिख दिया। टेक्निकली ये सेंटेंस ऐसा होना चाहिए था, do you remember when we went on a picnic and you threw up all the all over the dog. तो ये do you remember यानी वर्ब की हेल्पिंग वर्ब से शुरू होना चाहिए था इन्वर्जन के साथ, लेकिन अब आंटी ने जैसा बोला वैसा का वैसा लिख दिया, समझ पा रहे हो ना। कह रहा है जी inevitably someone brings up that unique never before or since experienced family story. कह रहा है जी ये चीज़ इनएविटेबल है, एकदम अनअवॉइडेबल है, होना ही होना है। कह रहा है इस तरीके से इनएविटेबली कोई ना कोई ब्रिंग अप करेगा, लाएगा उस यूनिक और नेवर बिफोर और सिंस एक्सपीरियंस फैमिली स्टोरी को, ऐसी फैमिली स्टोरी को, ऐसी उस कहानी को जो यूनिक है और जो पहले भी नहीं हुई और उसके बाद भी नहीं हुई, बस एक बारी कोई किस्सा ऐसा हो गया, उसको ज़रूर कोई ना कोई फैमिली वाला आपका कोई रिश्तेदार ज़रूर सामने लाएगा। ब्रिंग अप करना, किसी चीज़ को अप लाना सबके सामने, समझ गए ना, इंट्रोड्यूस करना। You can not merely nod weakly and hope for the conversation to move over. कह रहा है जी ऐसा अगर सिचुएशन बन जाए तो आप खाली खाली नॉड भी नहीं कर सकते हैं, अपना सर भी नहीं हिला सकते हैं। नॉड करना ऐसे हाँ की जो है इशारे में सर को हिलाना कि हाँ मुझे याद है। आप खाली खाली वीकली नॉड भी नहीं कर सकते हैं, ऐसा करके भी आप बच नहीं पाएंगे, और ऐसा होप भी नहीं कर सकते हैं कि ये कॉन्वर्सेशन मूव ओवर कर जाएगी, आगे निकल जाएगी, इस कॉन्वर्सेशन में से ये बात पीछे रह जाएगी। तो ये काम तो आप कर नहीं सकते हैं क्योंकि वो रिश्तेदार सोच क्या है, आप जब तक कुछ नहीं बोलोगे वो बोलता रहेगा। कह रहा है जी nor can you get defensive, और ना ही आप डिफेंसिव हो सकते हैं ना ही आप अपने आप को डिफेंड कर सकते हैं। और क्यों? As they will recount every detail embellishing the tale with new fictitious elements, क्योंकि फिर वो रिकाउंट करने लगेंगे, आपको याद दिलाने लगेंगे, रिमेंबर करवाने लगेंगे हर छोटी छोटी डिटेल को, और उसको भी सजाते हुए कहानी को नए नए फिक्टिशियस एलिमेंट्स के साथ, ऐसी चीज़ों के साथ, एलिमेंट्स के साथ जो कभी हुई नहीं, जो फिक्टिशियस हैं, जो इमेजिनरी हैं। अगर आप बोलोगे ना नहीं नहीं ऐसा तो नहीं हुआ था, फिर वो उसमें ऐसी चीज़ें जोड़ देंगे जो सच में नहीं हुई थी और छोटा छोटा डिटेल करके बताएंगे। अब क्योंकि आपसे तीस साल बड़े हैं तो बात तो उन्हीं की मानी जाएगी, आपका तो, आप तो छोटे थे तब, है ना। कह रहा है जी ये वो एलिमेंट्स हैं that have adhered to the story over the years like barnacles on a ship, जो अडहियर टू कर गए हैं, जुड़ गए हैं इस कहानी से पिछले सालों में, जैसे शिप से जुड़ जाते हैं बार्निकल्स। बार्निकल्स क्या होते हैं आपको दिखा देता हूँ। हर एक जहाज के नीचे छोटे छोटे कीड़े होते हैं, ये शेल्स हैं इनकी, इनके अंदर रहते हैं ये, और जहाज के साथ नीचे चिपक के जहाज को स्लो करते हैं, नीचे का हिस्सा खा जाते हैं। तो जहाजी को जो सेलर है हर थोड़े दिनों में इन बार्निकल्स को वो साफ करवाता है, ठीक है ना, इनको सुखाएगा, फिर इन पे एसिड लगाएगा। तो ये जहाज में होना ही होना है, जहाज के साथ में बार्निकल्स जो है ऐड होते जाएंगे अगर आप इनको नहीं हटाओगे तो। कीड़े होते हैं, छोटे छोटे जानवर होते हैं। तो ऐसे ही उन बार्निकल्स के साथ जैसे शिप चिप-, चिपकता है, वैसे ही आपकी कहानी के साथ मिर्च मसाला भी पिछले सालों में जुड़ चुका हुआ होता है और उसको वो मजे लेके चटक-, चटकारे के साथ आपको समझाएंगे, सबको बताएंगे। मीनिंग निकला है सेंटेंस का। यू की वर्ब है कैन नॉट नॉड, नॉड करना यानी मानना, किसी चीज़ को अग्री करना, अपना सर हिलाना ऐसे ऐसे। दूसरी वर्ब है यू की can not hope, move over करना, गेट ओवर करना, किसी चीज़ से आगे बढ़ जाना। यू की वर्ब है कैन गेट, नॉर से क्लोज शुरू हुआ है इसलिए आपको इन्वर्जन करना पड़ा है। इन्वर्जन वाली क्लास में कल ही समझाया था, वैसे पार्ट नंबर उन्नीस ग्रामर सीरीज का इसी पे ऊपर बेस्ड है, ठीक है। नोर से आपको इन्वर्जन देना होता है सेंटेंस में। दे की वर्ब है विल रिकाउंट, दे आया रिश्तेदारों के लिए, रिकाउंट करना, फिर से एक एक चीज़ को काउंट करके याद दिलाना। एम्बेलिश करना यानी सजाना आपको याद होगा। फिक्टिशियस यानी जो इमेजिनरी हो, जो फिक्शनल हो, जो रियल ना हो, ऐसी चीज़ें जो आपकी कहानी में ओरिजिनली नहीं हुई थी लेकिन लोगों ने जोड़ दी। दैट आया इन एलिमेंट्स के लिए, दैट की वर्ब है अडहियर टू। अडहियर टू करना, क्लिंग टू करना, अटैच टू होना, किसी चीज़ से जुड़ जाना, किसी चीज़ से है ना हिस्सा बन जाना आपकी कहानी का, कुछ ना कुछ जरूर छोटी मोटी चीज़ें लोगों ने जोड़ी होंगी। चलिए आगे बढ़े। कह रहा है जी what about the time you despise milk and poured it into the potted plants when you thought no one was looking. अब एक और चुटकी ली जा रही है। कह रहा है जी उस वक्त का क्या जब आप डिस्पाइज करते थे, घृणा करते थे, हेट करते थे दूध से, और आपने इसको पोर कर दिया, बहा दिया पॉटेड प्लांट्स में, ऐसे प्लांट्स में जिनको आपने पॉट किया हुआ था, गमले में लगे हुए पौधों में। और कब? व्हेन यू थॉट, जब आपने सोचा नो वन वॉज लुकिंग, कि कोई देख नहीं रहा है। तो इस तरह से आपकी एक बचपन की एम्बेरसिंग स्टोरी बता रहा है आपका रिश्तेदार। आप छोटे बच्चे थे, आपको दूध पसंद नहीं था और आपने पौधे में डाल दिया और आपको लगा किसी को पता नहीं लगेगा, वो पूरा पौधा सफ़ेद हो गया, है ना।
यू की वर्ब है डिस्पाइज, यू की वर्ब है पोर, डिस्पाइज करना घृणा करना, यू डिस्पाइज समथिंग, उस चीज़ से हेट होती है आपको। यू की वर्ब है थॉट एंड नो वन की वर्ब है वॉज लुकिंग। कह रहा है जी दे इंक्वायर, फिर वो इंक्वायर करते हैं आपसे, पूछने लगते हैं कि आपको याद है। कह रहा है has nothing of consequence occurred in their lives that they must cling to my childhood misadventures. अब ये सवाल पूछ रहा है ऐसे रिश्तेदारों से फ्रस्ट्रेट होके। कह रहा है जी क्या कोई भी ऐसी चीज़ नहीं हुई है जो नथिंग ऑफ कॉन्सिक्वेंस है। देखिए ऑफ कॉन्सिक्वेंस मतलब जिस चीज़ का कोई कॉन्सिक्वेंस हो, जिस चीज़ का कोई आउटकम हो। जब भी कोई चीज़ ऑफ कॉन्सिक्वेंस होती है वो गंभीर बात होती है जिसका कुछ मतलब निकले, कुछ अर्थ निकले। कह रहा है जी क्या कोई भी चीज़ नहीं जिसमें कुछ अर्थ हो, कुछ मीनिंग हो, कॉन्सिक्वेंस हो, अकर हुई है, घटित हुई है उनकी ज़िंदगियों में, क्या उनकी ज़िंदगी में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि वो क्लिंग कर रहे हैं, अटैच हो गए हैं, जकड़ चुके हैं मेरी बचपन की मिस एडवेंचर्स को, गलतियों को। समझ पाए इस सेंटेंस को? क्या उनकी ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं हुआ जो बता सके हमें, और इसलिए इसीलिए मेरी बातों पे अटके हुए हैं वो आज भी कि मैंने बचपन में किस पौधे को दूध पिला दिया था। अपना बताओ ना भाई, तीस साल में तुमने क्या किया। ये समझ गए ना, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन दिखा रहा है रिश्तेदारों पे। सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, हेल्पिंग वर्ब से शुरू हुआ है, नथिंग सब्जेक्ट है, हैज अकर्ड उसकी वर्ब है। When something is of consequence मतलब वो चीज़ गंभीर है, उस चीज़ में कुछ मीनिंग है, मीनिंगफुल को बोलते हैं ऑफ कॉन्सिक्वेंस। दे की वर्ब है must cling to, cling to करना या क्लिंग ऑन टू करना यानी जकड़ लेना, ये वही वाली वर्ड है आपने ऊपर देखा था। कह रहा जी this is why grandmothers are so cherished. कह रहा जी यही वो रीजन है कि क्यों माताओं को या दादी माओं को चेरिश किया जाता है, संजो के रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? They narrate stories of aunts and uncles childhoods to be weaponised at family gatherings. क्योंकि दादी माँ को तो अंकल के बचपन का भी पता है, यही दादी माएँ नरेट करती हैं, डिटेल में बताती हैं उन कहानियों को हमारी आंटी और अंकलों के बचपन की, ताकि उनको हथियार बनाया जा सके, वेपनाइज किया जा सके फैमिली गैदरिंग में। अंकल आपकी चुटकी ले रहे हैं और आपने दादी माँ से कुछ अंकल के बारे में सुना है, वो आपने अंकल की चुटकी ले ली। इसलिए दादी माओं को छोटे बच्चे इतना संजो के रखते हैं, चेरिश करते हैं। चलिए, दिस की वर्ब है इस, ग्रैंड मदर्स की वर्ब है आर चेरिश्ड। दे आया ग्रैंड मदर्स के लिए, दादी माओं के लिए, वर्ब इनकी नरेट। वेपनाइज करना, वेपन बनाना, stories to be weaponised, stories of childhood to be weaponised. Passive infinitive लगाया गया किसी चीज़ को, समझ पा रहे हो ना, उस पर फ्यूचर में क्या काम होगा, स्टोरी को वेपनाइज किया जाएगा, टू बी वेपनाइज्ड। चलो, कह रहा है जी don't talk about my vomiting incident, मत बात करो मेरे वॉमिट करने के, थ्रो अप करने के इंसिडेंट के बारे में, मेरे उल्टी वाले घटना के बारे में।
Aunty recount the time you got lost in a grocery store. Aunty आप खुद याद करो, रिकाउंट करो उस वक्त को जब आप खो गई थी एक किराना शॉप में, ग्रोसरी स्टोर में, सुपर मार्ट में। And ate up all their apples in sheer panic, और आप खुद खा गई उस मार्केट के सारे के सारे सेब, सारे के सारे एप्पल्स, जब आप खुद घबराई हुई थी, शीयर पैनिक में थी। समझ गए? दादी माँ से आप स्टोरी सुन के आए हैं आंटी के बारे में, आंटी आपके मजे ले रहे हैं, आप आंटी के ले रहे हैं। तो आप बोल रहे हैं मेरे वॉमिट के इंसिडेंट को छोड़ो, आप तो वो बताओ कि जब आप बचपन में सुपर मार्ट में खो गई थी और वहाँ पे उन लोगों के सारे सेब खा गई निकाल निकाल के, क्योंकि आप डरी हुई थी, पैनिक में थी। चलिए, अंग्रेज़ों के यहाँ होती हैं इस तरह की चीज़ें तो है ना, हमारे यहाँ तो वो हाथ भी ना लगाने दे। आंटी की वर्ब है रिकाउंट, यू की वर्ब है गॉट, गॉट लॉस्ट यानी खो जाना। डोंट टॉक इंपेरेटिव सेंटेंस है, यू यहाँ पे अपने आप अंडरस्टूड है, वर्ब की बेस फॉर्म से शुरू हुआ है। ईट अप करना यानी खा लेना। शीयर का मतलब होता है प्योर, शीयर पैनिक यानी प्योर पैनिक आपको आ गया था, पैनिक अटैक आ गया था, है ना, पैनिक समझते हैं ना। चलिए, ईट अप की सेकंड फॉर्म बनी है एट अप। ईट अप यानी खा लेना, कंज्यूम कर लेना। किसी को आप बोलते हैं ना ईट योर फूड, टेक्निकली ऐसा नहीं बोला जा सकता, आपको बोलना चाहिए ईट अप योर फूड। खाए जाने के लिए इंसानों के द्वारा या जानवरों के द्वारा किसी चीज़ को आप ईट अप वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक और वर्ड है हमारे पास, phrasal verb eat at, eat at something. Eat at का मतलब होता है किसी चीज़ को कोरोड कर देना या डिस्ट्रॉय कर देना। जैसे जंग लोहे को खाती है, जैसे करप्ट पॉलिटिशियन देश को खाता है, समझ पा रहे हो आप? ईट एट करता है, जंग लगा के डिस्ट्रॉय करके खा लेना। दोनों अलग फ्रेजल वर्ब्स हैं। आज के क्विज में मैंने पूछी है, ध्यान रखना कौन सी पूछ रहा हूँ, अप या एट। कह रहा है such divergence usually shift conversation to more current and laudable topics. कह रहा है अगर ऐसा डाइवर्जन आप कर दें, आंटी को उनकी कुछ बात याद दिला दें, डाइवर्जन समझते हैं चीज़ों का अलग होना, चेंज होना, तो यूजली वो शिफ्ट कर देगा, बदल देगा पूरी बात को ही और ज़्यादा करंट और लॉडेबल टॉपिक्स की तरफ, ऐसे टॉपिक्स की तरफ जो हाल फिलहाल के हैं और बड़े लॉडेबल हैं, एडमायरेबल हैं। Like your impressive job and academic accolades, जैसे कि आपकी अच्छी जॉब जो आपको मिली है या आपने जो एकेडमिकली कुछ अच्छा करके दिखाया है, कुछ बड़ी उपलब्धियां अपनी पढ़ाई में हासिल की हैं। फिर आंटी खुद ही बात बदल देगी और आपसे पूछेगी आपकी नंबर कितने आए, है ना, कहाँ जॉब लगी है, इस तरीके से आपकी बात बदल जाएगी। डाइवर्जेंस की वर्ब है शिफ्ट। डाइवर्जन आपको पता होगा, चीज़ों का शिफ्ट होना, है ना, जा रहे थे दिल्ली और डाइवर्ट हो गए आगरा की तरफ, ये होता है डाइवर्जन। लॉडेबल और अप्लॉडेबल यानी प्रशंसा के लायक, एकोलेट्स यानी उपलब्धियां। कह रहा है Euripides the Greek playwright astutely noted. Euripides जो था ग्रीक प्ले राइट था, कहानियां लिखने वाला कहानीकार था, उसने बड़े ही समझदार तरीके से, कीन तरीके से, इंटेलिजेंट तरीके से, एस्ट्यूट तरीके से नोट किया था इस बात को कि एक लॉयल दोस्त लायक होता है, कीमती होता है दस हज़ार रिलेटिव्स के, ऐसे दस हज़ार रिश्तेदारों के। ठीक है, प्ले राइट की स्पेलिंग देख लेना, प्ले यानी कोई प्ले तो समझते हैं ना, ड्रामा, और राइट की स्पेलिंग में डब्ल्यू आर आई लेकिन आगे लगा हुआ है जी एच टी।
समझ पा रहे हो? राइट वो वाला राइट और डब्ल्यू आर आई टी वाला राइट, दोनों की स्पेलिंग मिक्सड है इसमें, प्ले राइट ऐसे बनता है। कह रहे जी indeed distant relatives are the best, the farther the away and the better. कह रहा है जी सच्ची बात तो ये है कि डिस्टेंट रिलेटिव्स जो हैं वो सबसे अच्छे कब होते हैं, वो द बेस्ट होते हैं। और क्या कह रहा है जी, जितना वो दूर हों, फार्दर अवे हों, उतना ही अच्छा होता है। डिस्टेंट रिलेटिव सबसे अच्छे होते हैं और जितना आपसे और डिस्टेंस में जाएंगे और दूर रहेंगे आपको उतना ही अच्छा लगेगा। हंसी मजाक की बात है अगर आप हिंदी में समझो तो। दूर का रिश्तेदार बहुत अच्छा होता है और उससे दूर रहना ही अच्छा होता है, जितना दूर रहेगा उतना ही अच्छा आपको लगेगा। समझ गए ना इसकी कहानी का, इसके कहने का क्या भाव है। रिलेटिव्स की वर्ब है आर। अब ये the farther away the better, इस पे बनता है कॉन्सेप्ट, फटाफट इसको भी देख लो। देखो कॉन्सेप्ट ये है कि द के साथ में एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री लगी हुई है, फार की फार्दर, और फिर द के साथ में अगेन एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री है गुड की बेटर। तो ये जो स्ट्रक्चर बनती है इसका मतलब होता है जितना ऐसा उतना वैसा, समझ पा रहे हो? जितना ऐसा उतना वैसा, जितनी मेहनत उतनी कामयाबी। इस तरीके से स्ट्रक्चर को आपको बनाना है। याद क्या रखना है इसमें, पहले भी द आएगा और कंपैरेटिव डिग्री आएगी और बाद में भी द आएगा, कंपैरेटिव डिग्री लगेगी। The faster you run, the faster you run the quick you get there. जितना तेज आप भागेंगे उतना ही तेज आप वहाँ पहुँचेंगे। गेट यहाँ पे पहुँचने की बात कर रहा है, आप यहाँ पे रीच भी लिख सकते हैं, the quick you reach there. Structure वही है, जितना तेज भागोगे उतना जल्दी पहुँचोगे। तो फास्टर ये तो ठीक है द के साथ लगाया आपने, लेकिन यहाँ पे द के साथ में क्विक लिख दिया, होना क्या चाहिए, कंपैरेटिव डिग्री जो होती है क्विकर, है ना, क्विक, क्विकर, क्विट जो है क्विकेस्ट। तो ये क्विकर वाली कंपैरेटिव डिग्री आपको द के बाद लगानी है, तभी स्ट्रक्चर आपने सेटिस्फाई की। The earlier you start sooner you finish, जितना जल्दी आप स्टार्ट करेंगे उतना जल्दी आप पूरा करेंगे। द प्लस में अर्लियर बिल्कुल ठीक है, अर्ली से अर्लियर बनाया आपने, लेकिन यहाँ पे सून से सूनर बना के द लिखना भूल गए, द सूनर यू जो है finish. The deep we delve into research the fascinating and intricate findings become. जितना ज़्यादा आप डेल्व इनटू करेंगे, ये सेंटेंस चलो छोड़ दो क्योंकि ये अगला वाला सेंटेंस बिल्कुल ऐसा ही है, दोनों सेंटेंसेस में सेम ही तरह की लर्निंग आपको मिलेगी। अगला वाला देखो, इसी से आइडिया लगेगा आपको। The more resources allocated to public health initiatives the healthier and strong the community becomes. जितने ज़्यादा रिसोर्सेज एलोकेट किए गए पब्लिक रिसोर्स जो है, यहाँ लिख देना आर, ठीक है, आर एलोकेटेड। जितने ज़्यादा रिसोर्सेज को एलोकेट किया जाता है, लगाया जाता है पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव्स पे, उतनी ही कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग बनती है और हेल्दी बनती है। द प्लस में देखो रिसोर्सेज जो है एक अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है, मच लगता है इसके आगे, काउंटेबल भी है, मैनी भी लगा सकते हो और मच भी लगा सकते हो। मच या मैनी दोनों की कंपैरेटिव डिग्री होती है मोर। अब देखो एडजेक्टिव की डिग्री पता होनी चाहिए आपको। अगर आप एक ऐसे बच्चे हो जिसको एडजेक्टिव की डिग्री ही नहीं पता तो फिर ये समझ रहे हो ना? पीएचडी की डिग्री कब मिलती है? जब दसवीं बारहवीं कॉलेज कर लेते हो। अगर दसवीं बारहवीं नहीं हुई है तो फिर कैसे करोगे? मच की आपने या मैनी की आपने बना दी मोर एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री, इतना आपने देख लिया। लेकिन यहाँ आपने लिखा द हेल्दियर, हेल्दी से बना दिया हेल्दियर और द भी लगा दिया, लेकिन गलती क्या हुई? अरे भाई साहब अगला एडजेक्टिव आपने कंपैरेटिव में नहीं रखा। कम्युनिटी जो है हेल्दी और स्ट्रॉन्ग नहीं बनेगी, कम्युनिटी बनेगी हेल्दियर एंड स्ट्रॉन्गर। समझ पा रहे हो मेरी बात को? दोनों एडजेक्टिव्स एंड से जुड़े हुए हैं और दोनों के दोनों ही आपको यूज करने पड़ेंगे कंपैरेटिव डिग्री में। चलो हेल्दियर ठीक है, लेकिन स्ट्रॉन्ग का भी स्ट्रॉन्गर आपको बनाना पड़ेगा। अब लास्ट सेंटेंस उन बच्चों के लिए जो है लकीर के फकीर, the smarter group of students will win the competition. जो स्मार्टर ग्रुप है स्टूडेंट्स का, ऐसा ग्रुप जिसमें स्टूडेंट ज़्यादा स्मार्ट हैं, वही कंपटीशन को जीतेगा। ये मैसेज देखना कमेंट सेक्शन में ऐसे सेंटेंस लिख के कोई डालेगा और बोलेगा सर यहाँ तो द स्मार्टर लगा था, आगे द प्लस में कंपैरेटिव डिग्री नहीं आई, क्यों नहीं आई आपने तो बताया नहीं। अरे मैं कह रहा हूँ जितना जैसा उतना वैसा ये मीनिंग भी आएगा, और ये मीनिंग आएगा तभी ये स्ट्रक्चर आएगी। अगर ये सेंटेंस का मीनिंग ही नहीं है और ये स्ट्रक्चर की ज़रूरत ही नहीं है तो फिर दूसरी बार द प्लस में कंपैरेटिव डिग्री क्यों लगाएं? भाई ऐसा थोड़े ना हर द प्लस में कंपैरेटिव डिग्री पे आप लकीर के फ़कीर बन के दूसरी वाली कंपैरेटिव डिग्री ढूंढने लगेंगे, ऐसा नहीं है। अकेला भी आ सकता है, कुछ और मीनिंग के साथ आ जाएगा। जब मीनिंग ये निकले तब दो बार आएगा द और कंपैरेटिव डिग्री, द और कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करनी है। ठीक है, तो ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, इससे कोई पंगे शंगे नहीं लेने हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये आज हो गया आपके ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स। आगे कह रहा है जी, part of our discomfort with relatives stems from the unsettling notion that they might be a grotesque, crass reflection of ourselves. एक पार्ट जो है, हिस्सा जो है हमारे डिस्कम्फर्ट का, कंफर्ट यानी सुविधा और डिस्कम्फर्ट यानी असुविधा, एक हिस्सा जो है हमारी असुविधा का हमारे रिलेटिव्स के साथ में, वो हिस्सा स्टेम फ्रॉम होता है, निकल करके आता है, ओरिजिनेट होता है। और किससे? उस परेशान करने वाली, अनसेटल करने वाली नोशन से, ख्याल से, आइडिया से, विचार से। और किस विचार से? दैट वो ये कि ये जो रिलेटिव्स हैं, बदमाश रिलेटिव्स जो परेशान करते हैं बच्चों को, ये हो सकते हैं एक ग्रोटेस्क और क्रैस रिफ्लेक्शन। ये हो सकते हैं एक ग्रोटेस्क, ग्रोटेस्क होती है जी मॉन्स्ट्रस, दानवीय, बदमाश, डिस्टोर्टेड। और क्रैस का मतलब होता है गंवारू, टैक्टलेस, बूरिश, अनरिफाइंड। ये रिलेटिव्स और कुछ नहीं, ये हमारी ही बदमाश और गंवारू रिफ्लेक्शन है, परछाई है ऑफ आवर सेल्स हमारी। और कह रहे जी implying that such traits could reside within us. और ये बात जो है जब हमारे दिमाग में आती है तो वो ये इम्प्लाई भी करती है, ये इंडिकेट भी करती है, ये इशारा भी करती है कि यही गुण, यही ट्रेट्स रह सकते हैं या रहते हुए हो सकते हैं हमारे अंदर भी। तो हमारा डिस्कम्फर्ट यही है कि ये जो रिलेटिव सबको परेशान करता है पचास साल का, जब मैं पचास का होऊंगा या मैं पचास की होंगी इसके वाले गुण मेरे अंदर ना आ जाएं, मुझे पता भी ना लगे और मैं भी ये बदमाशी करती फिरूं या करता फिरूं, ठीक है। पार्ट की वर्ब है स्टेम फ्रॉम, स्टेम फ्रॉम होना, अपीयर फ्रॉम होना, निकल करके आना। अनसेटलिंग मतलब जो आपको अनसेटल करे, परेशान करे, हैरान करे, ट्रबल करे। ग्रोटेस्क यानी दानवीय, मॉन्स्ट्रस, डेविलस, डिस्टॉर्टेड। और क्रास मैंने आपको बता दिया, जो रस्टिक हो, गंवारू हो, जिसमें रिफाइनमेंट की कमी हो, सोफिस्टिकेशन की कमी हो, वह जो मुंह में आया बक दिया। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, अपनी बात को चाहे सामने वाले को बुरी ही लग जाए, पर उनको तो सच बोलना है, इस तरीके से बोलना है कि सारा समाज उनका दुश्मन बन जाए। तो वो क्रास लोग होते हैं, अनरिफाइंड और गंवार टाइप लोग होते हैं। इम्प्लाई करना यानी किसी चीज़ की तरफ इशारा करना, ये बात इशारा कर रही होती है कि यही ट्रेट्स यानी गुण हमारे अंदर भी कहीं छिपे हुए हो सकते हैं। कह रहे will I remind my nephews and nieces of their childhood follies. अब ये सवाल पूछते हैं हम खुद से, क्या मैं भी रिमाइंड करवाने, करवाने लगूंगी, याद करवाने लगूंगी मेरे भतीजे और भतीजियों को उनके बचपन की गलतियों को। फॉलीज यानी मूर्खता, फुलिशनेस, जो छोटे बच्चे कर देते हैं ना, नहा के आए और फिर से गंदे हो गए पंद्रह मिनट के अंदर, तो ये फॉलीज होती हैं जो बच्चों की ना समझियाँ होती हैं। क्या मैं भी भतीजे भतीजों को यही ना समझियाँ गिनवाने बैठूंगी एक दिन? ऐसा मुझे सवाल खुद से पूछना चाहिए। Again interrogative sentence helping verb से शुरू हो रहा है, विल से, देख रहे हो ना, इंट्रोगेटिव सेंटेंस की यही निशानी है, या तो शुरू में डब्ल्यू एच वर्ड आएगा, वेयर, वाई, जो है हाउ, when, या फिर शुरू में हेल्पिंग वर्ब आएगी जैसे यहाँ लगी हुई है। फॉली यानी बेवकूफ़ी, आपकी मूर्खता। फिर एक और सवाल, is this a tactic to handle the humble the successful the CEOs and the PhDs? कि क्या ये एक टैक्टिक है, क्या ये एक पैंतरेबाजी है हम्बल करने की, विनम्र बनाने की या शर्मसार करने की सक्सेसफुल लोगों को, बड़े बड़े सीईओज को या पीएचडीज को? समझ पा रहे हो? ये सवाल भी दिमाग में आना चाहिए। कहीं ये रिलेटिव का एजेंडा तो नहीं है कि मैं ज़िंदगी में सक्सेसफुल हो गया और इसके बच्चे नहीं हुए, या ये खुद नहीं हो पाया इसलिए मेरी चुटकी ले रहा है, या मैं सीईओ बन गया किसी कंपनी का, मैंने बड़ा कुछ बिजनेस शुरू किया, या मैंने किसी एकेडमिक करियर को परस्यू किया, पीएचडी बन गया, डॉक्टर बन गया। तो ये एक टैक्टिक भी हो सकती है मुझे हम्बल, विनम्र या शर्मसार करने की मेरे रिलेटिव की, है ना। This is again a question. ए से शुरू हो रहा है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, ऑफकोर्स स्ट्रक्चर वही की वही है, टैक्टिक यानी पैंतरेबाजी। ये द सक्सेसफुल, द सीईओज और the PhDs common plural nouns हैं, द के साथ में आपने एडजेक्टिव्स को यूज़ किया है। सीईओ यहाँ पे ऑफकोर्स नाउन है, लेकिन कॉमन प्लूरल नाउन की तरह काम कर रहा है। सभी सीईओज है ना जो बन चुके हैं, कुछ ज़िंदगी में कुछ कर चुके हैं, बिजनेस बिजनेस खड़ा किया है जिन्होंने। चलिए कह रहा है you might be a star now but I remember but remember I know you wet the bed as a child. तुम एक स्टार हो सकते हो आज, रिलेटिव कह रहा है आपसे, तुम आज एक सितारे हो सकते हो आसमान के, लेकिन याद रखना मैं तुम्हें जानता हूँ या मैं इस बात को जानता हूँ कि आप वेट द बेड करते थे, आप बिस्तर गिला करते थे एक बच्चे के तौर पे जब आप छोटे बच्चे थे, है ना। तो ये आपको एक हम्बल करने की टेक्निक हो सकती है कि तू बन गया होगा बड़ा, लेकिन मैंने आपको बिस्तर गिला करते हुए देखा है, ये आपको मैं याद करवाता हूँ।
चलिए, यू की वर्ब है माइट बी, अगेन यू की वर्ब है रिमेंबर, you might be आप हो सकते हैं, बट यू रिमेंबर आप याद रखें। आई रिलेटिव कह रहा है, उसकी वर्ब है नो, यू अगेन आपके लिए है, और वेट करना गीला करना। चलिए, wet wet wet, V one V two V three same है, वी टू लगी हुई है यहाँ पे, ध्यान देना। कट पुट हर्ट हर्ट याद है ना सारी hit, V one V two V three जिनकी सेम होती है। कह रहा है George Bernard Shaw captured it best. जो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ नाम के विचारक थे, बहुत अच्छी किताबें हैं इनकी, इनके बारे में कुछ पढ़ना, खाली पंद्रह मिनट एक दिन निकालना, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का विकीपीडिया पेज पढ़ना, आपको आइडिया लगेगा इंसान की, इनकी बातें सुनना आप, है ना, जो लिख करके गए हैं। तो कह रहे हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कैप्चर किया इस बात को। कैप्चर करना यानी किसी चीज़ का सार पकड़ना, किसी चीज़ को स्टेटमेंट को कह देना, जब समझ गए ना, किसी सिचुएशन के ऊपर कोई स्टेटमेंट दे के उसको कैप्चर करना। तो इन्होंने कैप्चर किया, सार दिया, और इसको बड़े अच्छे तरीके से, बेस्ट तरीके से। और उनका कैप्चर ये था, सार ये था, when our relatives are at home we have to think of all their virtues. जब हमारे रिलेटिव्स घर आ चुके हैं, एट होम है, तो हमें सोचना पड़ता है उनके सभी गुणों को या अच्छाइयों को। क्यों? कह रहा जी, और it would be impossible to endure them, नहीं तो ये होगा बड़ा ही मुश्किल, बड़ा ही असंभव उनको इंड्योर करना, उनको सहना, उनको बेयर करना। घर में कोई बुआ आई हुई है आपकी जो बड़ा कान खींचती हैं आपकी, लेकिन आप बुआ से कभी कुछ कहते नहीं हैं जब वो घर आती हैं आपके, क्योंकि एक मन में प्यार होता है, उनकी कुछ अच्छी बातें आपको याद होती हैं। तो कह रहा है जब रिलेटिव हमारे घर आते हैं और परेशान करते हैं तो उनकी अच्छी बातें हम सोचने लगते हैं, अगर ना सोचें तो उनको सहना भी मुश्किल हो जाए, ऐसी वो बातें कभी-कभी कर देते हैं। कह रहा है लेकिन but when they are away we console ourselves in their absence, लेकिन जब वो चले जाते हैं फिर हम कंसोल करते हैं अपने आप को, दिलासा देते हैं अपने आप को उनकी एब्सेंस में, उनकी नामौजूदगी में। और कैसे? By dwelling on their vices, dwell on करके, गहराई से सोच करके उनके अवगुणों को, उनकी बुराइयों को। जब आपको कोई रिलेटिव कुछ कह जाता है, उसके जाने के बाद आप क्या सोचते हैं, अरे ये तो है ही ऐसा, अपने बच्चों को भी दुखी करता है, मुझे भी बोल गया। तो आप अपने आप को कंसोल कर रहे होते हैं उस वक्त, कुछ कह तो सकते नहीं है उसको, रिलेटिव तो चला गया, तो आप अपने आप को दिलासा दे रहे होते हैं उसके अवगुणों को या बुराइयों को सोच सोच के या ड्वेल ऑन करके। चलिए बड़ी ही प्रैक्टिकल सी बात बताइए, है ना, सब लोग इससे रिलेट भी कर पाते होंगे। बर्नार्ड शॉ की वर्ब है कैप्चर्ड, रिलेटिव्स की वर्ब है आर, एट होम यानी हमारे घर हैं, वी वर्ब है हैव, वर्चू का मतलब होता है गुण, गुडनेस, किसी चीज़ की अच्छाई, और इसका बिल्कुल उल्टा क्या है जी, देखो यहाँ लिखा हुआ है वाइसेस, अवगुण या बुराइयाँ या bad elements of something. Their relatives के लिए आया है वर्ब है आर, ड्वेल ऑन करना किसी चीज़ पे मुल या पॉन्डर करना। तीनों वर्ब्स याद है ना, ऊपर दो आई थी, नीचे तीसरी आ गई। मुल ऑन या ओवर, ड्वेल ऑन या ओवर, या पॉन्डर ऑन या ओवर, गहराई से किसी बात के बारे में सोचना, डेलिब्रेट करना। चलिए रैप अप करेंगे क्लास को, होपफुली इंटरेस्टिंग लगी होगी। बड़े ढूंढ के लाता हूँ ये आर्टिकल्स यार, इस क्लास को प्रिपेयर करने में जितना टाइम लगता है लगभग उतना ही टाइम टाइम जो है इन आर्टिकल्स को ढूंढने में लग जाता है मुझे। चलिए फर्स्ट अपना क्विज का क्वेश्चन है, फटाफट सॉल्व करना है अपने को। इनमें से कौन सा अंडरलाइंग रीजन ये ऑथर प्रपोज करता है कि क्यों रिलेटिव्स हमें याद करवा सकते हैं सक्सेसफुल इंडिविजुअल्स को उनकी बेवकूफ़ियों के लिए जो थी बचपन की। चारों में से कौन सी ऐसी मजबूरी आ जाती है हमारे रिलेटिव्स की कि बड़े-बड़े सक्सेसफुल बच्चों को भी, जो बड़े हो चुके हैं ऑफकोर्स सक्सेसफुल हैं, उनको भी उनके बचपन की बेवकूफ़ियाँ वो याद करवाते हैं। उनसे रिकनेक्ट करने के लिए पर्सनल लेवल पे, उनके लिए अपना शो दिखाने के लिए सपोर्ट और कंसर्न, उनके ऊपर अपनी सुपीरियॉरिटी को दिखाने के लिए अपनी अच्छी क्वालिटियों को जो है दिखाने के लिए उनके ऊपर, या फिर उनको हम्बल और सक्सेस हम्बल करने के लिए विनम्र या शर्मसार करने के लिए। बड़ा इजी सा क्वेश्चन है भाई, आंसर बताने का मन भी नहीं कर रहा, डाल देता हूँ फर्स्ट कमेंट में, मेरे ख्याल से सभी का सही होगा। भाई आर्टिकल पूरा पढ़ा है आंख और कान खोल के, तो ये क्वेश्चन गलत होने का कोई चांस नहीं है, ठीक है। डालना कमेंट से फर्स्ट में मैंने देख लिया, डाल दिया है, वहां से देख लेना, अपने आंसर को मैच कर लेना। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की जो कोट है रिलेटिव्स को लेके, उसको कैसे समझा जा सकता है जस्ट इस पैसेज के हिसाब से। पैसेज क्या इशारा देता है कि जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की कोट से आप क्या समझें, आप अच्छा इस कोट को आप क्या समझे, है ना, इस कोट का क्या कैरेक्टर है ये आपको बताना है। ये कोट जो है फैमिलियर रिलेशनशिप की क्रिटिक है, पारिवारिक रिश्तों की आलोचक है। ये कोट एक ऑब्जर्वेशन है ड्यूअल नेचर की, कैसे हम अपने रिश्तेदारों के बारे में सोचते हैं। ये कोट एक डिमांड है, कॉल है और अच्छी अंडरस्टैंडिंग की फैमिली मेंबर्स के बीच में, कि सबको समझा समझना चाहिए एक दूसरे को, ये डिमांड रखती है कोट। या ये एक ह्यूमरस टेक है, या एक हंसी हंसी खुशी भरा एक टेक है, एक नज़रिया है फैमिलियर वर्च्यूज़ की नेसेसिटीज़ का, पारिवारिक रिश्तों में वर्च्यूज़ जो हैं, है ना, मतलब अच्छे जो रिश्ते हैं उनकी ज़रूरत का। थोड़ा सा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, एक बार ट्राई दो, आंसर मैं आपको अभी करवाता हूँ। देखो बर्नार्ड शॉ ने यही बताया, जब रिलेटिव घर पे तो आपको लगेगा बुरा, लेकिन आप सोचोगे वो है अच्छा। लेकिन जब रिलेटिव चला गया, मजबूरी खत्म हो गई और कुछ कह गया, उसके बाद आप उसकी बुराइयां गिनने बैठोगे और आप सोचोगे कि मेरी कोई गलती नहीं थी, ये रिलेटिव ऐसा है। तो ये ड्यूअल नेचर है, दो तरफा नेचर है हमारे रिलेटिव्स को देखने का, हम लोगों का, हमारे दोगलेपन को ही बर्नार्ड शॉ इस कोट के जरिए कैप्चर कर रहे हैं, ठीक है। दोगलापन in the sense of perceiving relatives. एक ही आदमी आज मंगलवार को अच्छा लगा था और बुधवार को आपको उससे नफरत है। चलो ये हो गया सेकंड वाला, थोड़े अच्छे लेवल का था, लेकिन क्वेश्चंस ऐसे रखता हूं मैं, ठीक है ना। एग्जामिनर आप देगा और आप वहां गलत करोगे, उससे अच्छा यहाँ गलत करके सीखो।
ड्वेल ऑन करना मीनिंग ऑफ कोर्स करवा चुके हैं आपको। एक आर्टिस्ट जो स्टोरी लाइंस लिखता है ड्रामा और प्लेज की, उसको क्या बोलते हैं? स्पेलिंग लिखनी है इसकी, स्पेलिंग सही होनी चाहिए सभी की, ठीक है। स्टोरी या प्ले लिखने वाला आर्टिस्ट कौन होता है? रूमिनेट का मीनिंग पूछा है आपसे। रूमिनेट वर्ड मैंने बड़े अच्छे से करवाया था आपको, सोचना देखना, वोकैब शीट में वर्ड अच्छे से रखा हुआ है, वहाँ बताया भी था आपको। चलो आप फ्रिवलस, इम्बेलिश और डेलिबरेट का मीनिंग निकाल लो, अपने आप रूमिनेट का मीनिंग निकल आएगा। ईट एट फ्रेजल वर्ब पूछिए आपसे, और एंटोनिम यानी कि विरोधाभासी वर्ड है ना, उल्टा वर्ड पूछा है मैंने वर्चू नाम के वर्ड का। वर्चू क्या मीनिंग है और इसका उल्टा मीनिंग क्या होता है। लास्ट में मिलेंगी चार एरर्स। पहली मिलेगी क्लैंग वर्ड के पास, दूसरी आपको मिलेगी द हायर नाम की स्ट्रक्चर में, तीसरी आपको मिलेगी इस वर्थ नाम के वर्ड की वजह से, और चौथी आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास। मीनिंग से निकलेगी चौथी वाली एरर। वर्ड सही है लेकिन मीनिंग आपको चेक करना है, माफ़ किया या माफ़, माफ़ी मांगी या माफ़ किया, याद है ना वो माफ़ी मांगना और माफ़ करना दो अलग अलग वर्ड्स हैं, किसी को मारना और मर जाना दो अलग अलग वर्ड्स हैं, तो वैसे ही याद रखना है इसको। चलिए नेक्स्ट क्लास में आपसे लेंगे मुलाकात। आउट ऑफ इलेवन कितने मार्क्स मिले, आज की क्लास कैसी लगी। जो बच्चे लास्ट तक मेरे साथ रहते हैं, मेरे फेवरेट वाले बच्चे, पूरा देखा पीडी लिख दिया करो, और जो क्लास आपको अच्छी लगे, जिसकी थीम आपको समझ में आए, आगे आई जोड़ दिया करो, सर इंटरेस्टिंग भी लगी, ऐसी क्लासेस और लेके आए।
कल आपसे लेंगे मुलाकात कल की क्लास में। जिन बच्चों को कोर्सेज़ की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें, वाई टी ऐप को, आपको राइटिंग का, एस एस सी का और बैंकिंग का, इनफैक्ट यू पी एस सी का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज हैं, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए।